आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। पहले एक अपील। देश भर में 18 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों में निशुल्क कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवाओं से आग्रह है कि टीका ज़रूर लगवाएँ और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। जब तक आवश्यक ना हो, घर से बाहर ना निकलें और सुरक्षा के तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ़ रखें। कोविड संबंधी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छः और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। अब इस बुलेटिन के समाचार, सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री आज स्वामित्व योजना में प्रदेश के हितग्राहियों को करेंगे अधिकार अभिलेख का वितरण। सड़क दुर्घटना में पीड़ित व्यक्ति की मदद करने वाले होंगे पुरस्कृत। प्रदेश में साथी योजना में बनाए जाएँगे आधुनिक रिटेल बाज़ार। और आईपीएल क्रिकेट में आज होगा रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु का सामना सनराइजर्स हैदराबाद से। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज स्वामित्व योजना में मध्य प्रदेश के 19 जिलों के 3000 ग्रामों में एक लाख इकहत्तर हज़ार हितग्राहियों को अधिकार अभिलेख का वितरण करेंगे। साथ ही सीहोर, हरदा और डिंडोरी ज़िले के हितग्राहियों से वर्चुअल संवाद भी करेंगे। मध्य प्रदेश में सात अक्टूबर तक चलाए जा रहे जन कल्याण और सुराज अभियान में स्वामित्व योजना के राज्य स्तरीय कार्यक्रम में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हरदा ज़िले से शामिल होंगे। गौरतलब है कि स्वामित्व योजना को जिन नौ राज्यों में पायलट आधार पर लागू किया गया है, उनमें मध्य प्रदेश भी शामिल है। मध्य प्रदेश में स्वामित्व योजना का क्रियान्वयन तीन चरणों में दस दस जिलों को शामिल कर प्रारंभ किया गया है। स्वामित्व योजना में सर्वे ऑफ़ INDIA की सहायता से ग्रामों में तथा बसाहट क्षेत्र पर ड्रोन के माध्यम से नक्शे का निर्माण तथा डोर टू डोर सर्वे कर अधिकार अभिलेखों का निर्माण किया जा रहा है। पेश है एक रिपोर्ट।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना के लाभार्थियों को आज भू अधिकार अभिलेख वर्चुअल रूप से वितरित करेंगे। प्रधानमंत्री सीहोर, हरदा और डिंडोरी में हितग्राहियों से संवाद भी करेंगे। प्रदेश के जन कल्याण और सुराज अभियान के तहत 19 जिलों के 3000 गांवों में भूमि अभिलेख पत्रों का वितरण किया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हरदा से कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। स्वामित्व योजना के अंतर्गत ड्रोन तकनीक के माध्यम से नक्शे का निर्माण और डोर टू डोर सर्वे कर अधिकार अभिलेखों का निर्माण किया जा रहा है। अभी तक प्रदेश के 42 जिलों में सर्वेक्षण की प्रक्रिया प्रारंभ की गई है। वहीं 24 ड्रोन 24 जिलों में कार्य कर रहे हैं। इनमें से 6500 गांवों में ड्रोन सर्वेक्षण का कार्य पूरा कर लिया गया है। पूजा पीवर्धन, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने ऐसे परोपकारी व्यक्तियों के लिए पुरस्कार योजना शुरू की है, जो किसी मोटर वाहन दुर्घटना में घायल हुए लोगों को तत्काल सहायता पहुँचाने में योगदान करेंगे। इस योजना का लक्ष्य सड़क दुर्घटनाओं जैसी आपातकालीन स्थितियों में पीड़ितों को तत्काल राहत पहुँचाने में मदद के लिए लोगों को प्रेरित करना है। इस बारे में जारी दिशा निर्देशों में कहा गया है कि घातक दुर्घटना में किसी पीड़ित की जान बचाने के लिए उसे तत्काल मदद करने वाले और उपयुक्त समय पर अस्पताल ले जाने वाले व्यक्ति पुरस्कार के पात्र समझे जाएँगे। इस कार्यक्रम में परोपकारी व्यक्ति को अधिकतम पाँच बार पुरस्कार दिया जा सकेगा। प्रत्येक दुर्घटना में सहायता के लिए पुरस्कार राशि पाँच हज़ार रुपये होगी। प्रदेश के राजस्व एवं परिवहन मंत्री गोविंद सिंह राजपूत ने कहा है कि राजस्व अभिलेखों में दर्ज त्रुटियों को सुधारने के लिए राजस्व विभाग एक नया प्रयोग करने जा रहा है। राजस्व अभिलेखों में सुधार के लिए प्रदेश के स्थापना दिवस एक नवंबर से पंद्रह नवंबर तक शुद्धिकरण पखवाड़ा मनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि भूमि संबंधी प्रपत्रों में त्रुटि के कारण उनके विक्रय, नामांतरण आदि कार्यों में हमेशा विवाद की स्थिति बनी रहती है। इसलिए त्रुटि सुधार के कार्य को एक अभियान के रूप में पूरा किया जाएगा। राजस्व मंत्री श्री राजपूत ने कहा कि प्रथम चरण 2 अक्टूबर से प्रदेश भर में विशेष ग्राम सभाएँ आयोजित की जा रही है। इन विशेष ग्राम सभाओं में चल रही कार्यशालाओं में इसकी तैयारी भी शुरू हो गई है। ग्राम सभाओं में रिकॉर्ड संबंधी जो त्रुटियाँ सामने आएगी, उनका निराकरण इसी पखवाड़े में किया जाएगा। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का। यह समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। यह समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं। ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। मध्य प्रदेश साथी यानी sustainable agriculture through holistic integration परियोजना लागू करने वाला देश का पहला राज्य होगा। योजना के अंतर्गत विकास खंड स्तर पर स्थापित किए जाने वाले साथी बाज़ार आधुनिक रिटेल आउटलेट होंगे, जिन्हें 4000 वर्ग फीट पर बनाया जाएगा। इनमें warehouse, cold storage, training centre, hostel, दुकानें, bank, food court, dairy, game zone आदि बनाए जाएँगे। यह परियोजना के किसानों की आय को दोगुना करने के सरकार के लक्ष्य की पूर्ति में कारगर सिद्ध होगी। पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री महेंद्र सिंह सिसोदिया ने बताया कि योजना प्रारंभ में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में प्रदेश के पाँच जिलों के दस विकास खंडों में लागू होगी। राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग द्वारा बच्चों के लिए समर्पण कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। इसमें ऐसे बच्चों को वित्तीय सहायता की जाएगी जिन्होंने कोरोना महामारी के कारण अपने माता पिता में से किसी एक या दोनों को खो दिया है। इसमें निजी क्षेत्र को भी जोड़ा गया है। आयोग के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो ने बताया कि बच्चों के लिए समर्पण कार्यक्रम की शुरुआत तीन जिलों, विदिशा, रायसेन और सीहोर से की गई है। उन्होंने बताया कि निजी स्पॉन्सरशिप के अंतर्गत प्रदेश के तीन जिलों के चिन्हित बच्चों और उनके संरक्षकों के खातों में प्रति बच्चा प्रतिमाह दो हज़ार रुपये के हिसाब से एक लाख छाछठ हज़ार रुपये की प्रथम किश्त जमा की गई है। भविष्य में इस योजना का विस्तार किया जाएगा।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल झाबुआ में आयोजित जनजातीय सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि राज्य शासन जनजातीय समाज के विकास, उत्थान और उनके मान सम्मान की रक्षा के लिए कटिबद्ध है। मुख्यमंत्री ने कहा कि 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस धूमधाम से मनाया जाएगा। भोपाल में इस अवसर पर एक विशाल समागम होगा। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए श्री चौहान ने कहा कि जनजातीय लोगों के खिलाफ दायर ऐसे मामले जो गंभीर प्रकृति के नहीं हैं, उन्हें वापस लिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारी सरकार पेसा लागू करेगी। उन्होंने यह भी कहा कि यह एक्ट किसी भी समाज के खिलाफ नहीं है, यह सामाजिक न्याय और समरसता के साथ लागू किया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल वीरांगना रानी दुर्गावती की जयंती के अवसर पर उन्हें नमन किया। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने निवास स्थित सभागार में रानी दुर्गावती के चित्र पर माल्यार्पण किया। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने ट्वीट किया कि अपने रणकौशल, चतुराई और पराक्रम से मुगल शासकों को छठी का दूध याद दिला देने वाली वीरांगना रानी दुर्गावती जी की गौरव गाथा आज की बेटियों को सदैव आगे बढ़ने और सत्य के लिए लड़ने का साहस देगी। शारजाह में कल रात आईपीएल क्रिकेट में मुंबई इंडियंस ने राजस्थान रॉयल्स को आठ विकेट से हराया। इसमें विजेता टीम के आईपीएल के प्लेऑफ दौड़ में शामिल रहने की संभावनाएँ बनी हुई है। पहले बल्लेबाजी करने उतरी राजस्थान की टीम निर्धारित 20 ओवर में नौ विकेट पर 90 रन ही बना पाई। राजस्थान के लिए सलामी बल्लेबाज एविन लुइस ने सर्वाधिक 24 रन बनाए, जबकि डेविड मिलर 15 रन के साथ दूसरे स्थान पर रहे। शारजाह में हुए आईपीएल के इतिहास में यह सबसे कम और इस सीज़न में राजस्थान रॉयल्स के लिए सबसे छोटा स्कोर है। मुंबई के लिए शानदार गेंदबाजी करते हुए कुल्टर नाइल ने चार विकेट लिए, जबकि निशम ने तीन और जसप्रीत बुमराह ने दो विकेट लिए। जवाब में रोहित शर्मा की अगुवाई वाली मुंबई इंडियंस ने मात्र दो विकेट खोकर आठ ओवर और गेंदों में ही आसानी से लक्ष्य हासिल कर लिया। ईशान किशन ने 25 गेंदों में नाबाद अर्धशतक और रोहित शर्मा ने तेरह गेंद पर बाईस रन बनाए। आज शाम साढ़े सात बजे अबू धाबी के जायद क्रिकेट स्टेडियम में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु का सामना सनराइजर्स हैदराबाद से होगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। रायसेन में जनसुनवाई में कलेक्टर अरविंद कुमार दुबे ने लोगों की समस्याओं का निराकरण किया। श्योपुर के बाढ़ प्रभावित छह गाँवों में करीब चार करोड़ चौंतीस लाख रुपए की राशि प्रभावित लोगों के खाते में जमा की गई है। मंदसौर में आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम के तहत प्रधान जिला विधिक सेवा प्राधिकरण का ग्राम धुंधड़का में विधिक साक्षरता शिविर का आयोजन किया गया। इसी के साथ समाचारों का यह बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।